samsung ने अपने दो ज़बरदस्त mobile phone Samsung Galaxy Flip 4, Samsung Galaxy Fold 4 को लॉन्च किया है, कुछ छोटे कुछ बड़े चेंजेस के साथ। आइए इस वीडियो में हर चीज़ देखते हैं। अब तक कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो पहले बेल आइकन को दबाइए, बेल ना दिख रही हो तो पहले सब्सक्राइब का बटन फिर बेल आइकन दबाइए। आइए आगे देखते हैं। इस वीडियो में हम लोग Samsung Galaxy Flip 4 के बारे में बात करेंगे। फ्लिप अगर हम लोग डिज़ाइन की बात करें तो ये फोल्ड करने पर, क्लोज करने पर ये आपका आईफोन 13 मिनी से भी छोटा दिखता है। इस बार फ्लिप में हिंज और छोटे कर दिए गए हैं और इम्प्रूवमेंट भी काफ़ी किया गया है। जैसे पहले थोड़ी सी आवाज़ आती थी बंद होने में खुलने में, वो चीज़ ख़त्म हो गई है। हिंज का वेट थोड़ा सा लाइट कर दिया गया है, जिसकी वजह से वेट पे भी असर पड़ा है। हिंज छोटा होने से बैटरी का साइज़ और बड़ा हो गया है। फ्लिप में कैमरा हाउसिंग और इम्प्रूव कर दी गई है। कैमरा हाउसिंग जो कैमरे के बाहर आप एक रिंग देखते हो ना, एक पतला सा कैमरा प्रोटेक्ट करने के लिए और ग्लास को प्रोटेक्ट करने के लिए एक पतला सा रिंग बराबर में होता है, वो चीज़ को और इम्प्रूव कर दिया गया है आपका। इससे पहले फ्लिप 3 में राउंड एजेस थी, मगर ये flip 4 में आपकी फ्लैट एजेस दे दी गई हैं और ग्लॉसी मेटल साइड में दे दिया गया है। आप ये कह सकते हो कि वो आईफोन के साथ फ्लैट फ्रेम्स का ज़माना चल गया है, तो लोग अभी इस टाइम पे सारी कंपनी ज़्यादातर फ्लैट एजेस वाले फ़ोन्स बना रहे हैं। और ये एल्यूमिनियम फ्रेम्स पहले से काफ़ी ज़्यादा टफ बनाए गए हैं। फ्लिप 4 गजब के मैट कलर्स के साथ आ रहा है। मैट कलर्स लगते भी अच्छे हैं, पिंक गोल्ड, ग्रेफाइट, बोरा पर्पल और ब्लू। अब अगर कैमरा की बात करें तो कैमरा फ्लिप फोन है। फ्लिप आप कहीं पर भी खड़ा करके इसमें वीडियो खींच सकते हो, फोटोज़ खींच सकते हो, कोई भी रील्स बना सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, मतलब एक ट्राइपॉड की तरह काम करता है ये। फ्रंट कैमरा 10 मेगापिक्सल का है, बैक कैमरा 12 मेगापिक्सल वाइड और 12 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड है। रुको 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 रुको, और भी काफ़ी चीज़ें हैं कैमरा के बारे में, बहुत ज़रूरी हैं, अच्छी लगेंगी जानना। कैमरा के जो सेंसर्स हैं वो और ब्राइट सेंसर्स हैं, मतलब लाइट और अपने अंदर लेते हैं, जिसकी वजह से फोटो क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। और इस बार इस मोबाइल फ़ोन में पिक्सल्स भी बढ़ा दिए गए हैं, जिसकी वजह से फ़ोटोज़ और ज़्यादा ब्राइट और ज़्यादा डिटेल्ड और और ज़्यादा वाइब्रेंट और अच्छी दिखती हैं। flip 4 के अंदर OIS और VDIS भी है। ये क्या होता है? <laughs> OIS का मतलब होता है ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। वो वो चीज़ होती है कि जैसे आप कभी जीने उतर रहे हो या कुछ कर रहे हो तो हाथ शेक करता है ना, इसमें हाथ शेक नहीं करता। मतलब हाथ ऑब्वियस सी बात है आपका हाथ शेक करेगा, मगर वीडियो में ऐसा नहीं दिखता कि आपका हाथ शेक कर रहा है। विजुअल डिजिटल इमेज स्टेबलाइजेशन, ये भी एक स्टेबलाइजेशन ही होता है, मगर ये एक प्रोसेसर के थ्रू होता है जो इसमें इनबिल्ट है। इस मोबाइल फ़ोन का कैमरा सेंसर स्टेबलाइजेशन इतना अच्छा है कि रात में भी फ़ोटोज़ बहुत अच्छी खींचेंगी। हम्म। एक चीज़ इस मोबाइल फ़ोन में मुझे बहुत पसंद आई कि जो आप कैमरा फ्लिप करने के बाद भी आप फ़ोटोज़ बैक कैमरा से बहुत अच्छी खींच सकते हो। सब चीज़ें आपकी कवर स्क्रीन पे दिखने लगती हैं। आप वीडियोज़ फोटोज़ जो भी आप बना रहे हो, आप उस पर बिना कुछ करे, आप उस पर जो नॉर्मल बिना मोबाइल खोले बस आपने उठाया नॉर्मल आप देख सकते हो। ये चीज़ मुझे वाकई में बहुत पसंद आई इसमें। मेन स्क्रीन इसकी 6.7 इंचेस की है और इसमें बेजल्स और पतले हो गए हैं।
बेजल्स क्या होते हैं? स्क्रीन में देखते हो ब्लैक कलर की एक रेक्टेंगुलर एक पट्टी होती है, उसको बेजल्स कहते हैं। इसमें और पतले हो गए हैं, उसकी वजह से स्क्रीन और बड़ी दिखती है। और मेन स्क्रीन का ग्लास भी इन्होंने बहुत पतला कर दिया है, 120 हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश रेट है। और एक चीज़, अब इस मोबाइल का इस स्क्रीन में कुछ मटेरियल ऐसे लगते थे पीछे जो मेटल के होते थे, उसकी वजह से वेट काफ़ी हो जाता था। अभी इन लोगों ने कुछ एडवांसमेंट्स किया है, कुछ नई टेक्नोलॉजी यूज़ की है, जिसकी वजह से मोबाइल का वेट बहुत हल्का हो गया है। पिछले के मुकाबले तो बहुत ही ज़्यादा हल्का वेट है इस बार। अब कवर स्क्रीन की बात करते हैं। कवर स्क्रीन 1.9 इंचेस की है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ। इसकी screen Gorilla Glass Victus Plus से बनी हुई है, जिसकी वजह से इसमें स्क्रैच रेजिस्टेंस भी है। आप इस स्क्रीन से मैसेज देख सकते हैं, रिप्लाई कर सकते हैं, लाइट ऑफ ऑन कर सकते हैं, कार्ड सेव कर सकते हैं, पेमेंट्स कर सकते हैं। पूरा कस्टमाइजेबल होता है, आप जो चाहें काफ़ी चीज़ें मतलब आप इसमें कर सकते हो। अब अगर बैटरी में हुए बड़े चेंज की बात करें, और हाँ आप लोगों को तो पता है सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि पहले ये सब चीज़ें ऑलरेडी मैं काफ़ी चीज़ें इसकी लॉन्च होने से पहले बता चुका हूँ कि हाँ ये चीज़ें आने वाली थी। कई जगहों से लीक्स दिख जाते हैं, मिल जाते हैं तो अपलोड कर देते हैं, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पहले से मिल जाती है। चलिए अच्छा ठीक है, बैटरी पर बात करते हैं। इसमें बैटरी 3300 mAh से बढ़कर 3700 mAh की हो गई है। हिंज मैंने बताया था ना आपको कि हिंज अभी इंप्रूव हुए हैं, हिंज छोटे हुए हैं, उसकी वजह से बैटरी साइज इसमें बढ़ गया है। flip 4 में यूज़ किया जाने वाला processor latest Snapdragon 8 plus Gen 1 है, एट जी बी रैम और one twenty eight G B storage के साथ। पहले जो हीटिंग प्रॉब्लम आती थी फ्लिप 3 में, वो अब flip 4 में नहीं आएगी, सिर्फ इस प्रोसेसर की वजह से, जो काफ़ी ज़्यादा एडवांस और फास्ट है, जो हीट मैनेजमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, मन करे तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। हिंज, अबे दिल में दर्द क्यों हो रहा है? हम्म।